नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कन्या राशि 12 सितंबर से 30 सितंबर तक का वक्त आपके भाग्य को बदलने जा रहा है, या कह सकते हैं कि एक नई शुरुआत होने जा रहा है आपकी लाइफ में। कुछ तारीखें ऐसी होंगी जिस दिन शुभ कार्य आप आंखें बंद करके कर सकते हैं, सफलता प्राप्ति मिलेगी, और कुछ ऐसे दिन भी हैं जिस दिन कोई भी कार्य ना करे और सफलता उस दिन आपको प्राप्त होगा। तो तमाम बातें जारी हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिए और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो सितंबर के महीने में क्या होगा? कन्या राशि जिनके स्वामी बुध हैं और इस जो 12 से 30 सितंबर तक का वक्त है, इस मध्य सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, शुक्र का राशि परिवर्तन होगा और शनिदेव वक्री अवस्था में चलेंगे। वहीं देवगुरु बृहस्पति भी अपना शुभ फल आप पर बरसाएंगे। तो कन्या वालों के लिए जो शुक्र का गोचर आपकी स्वयं की राशि में यहाँ पर होगी, मूल त्रिकोण राशि में, और योग कारक है धन स्थान पर शुक्र, तो आर्थिक मामलों में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये महीना रहने वाला है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति भी मंगल के नक्षत्र में हैं और आपके करियर को बेहतर रास्ते पर ले जाते हुए दिखेंगे, बेहतर एक नई शुरुआत देंगे। आपके राशि के स्वामी जो बुध हैं वो आपके इनकम के भाव पे हैं, तो ऐसे में सूर्य का गोचर अभी 12 सितंबर से 16 सितंबर तक बारहवें हैं, ये सिंह राशि में है। इसके बाद 16 सितंबर को वो आपके घर में कन्या राशि में आ जाएंगे। तो सूर्य जैसे ही आपके घर आएंगे तब जो परेशानियां हैं वो थोड़ा कम होगा। बारहवें भाव में बैठकर सूर्य थोड़ी मुश्किलें दे रहे हैं, लेकिन जैसे ही आपके घर में आएंगे तब थोड़ी सी मुश्किलें कम होंगी। लेकिन सूर्य जब पहले भाव में आते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा ऊर्जा दे देते हैं, थोड़ा क्रोध दे देते हैं, थोड़ा एग्रेशन दे देते हैं। इस पर आपको कंट्रोल रखना होगा। सूर्य की सीधी दृष्टि आपके विवाह स्थान पर रहेगी, तो रिश्तों में प्रेम भाव बनाए रखें और कड़वाहट से थोड़ा दूर रहिएगा। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। देखिए, कॉन्फिडेंस आपके अंदर भर भर कर रहेगा सूर्य के प्रथम भाव में आने से, और आपका व्यक्तित्व तो राजाओं की तरह होगा ही। और दूसरे अगर हम तरह से देखें तो शनिदेव वक्री अवस्था में चल रहे हैं और हालांकि वो 15 नवंबर तक वक्री ही रहेंगे। अब यहाँ पर शनिदेव छठे भाव पर इस समय और आपके लिए योग कारक, तो ऐसे में पंचम भाव पर भी यहाँ प्रभाव पड़ेगा। संतान से जुड़े कोई डिसीजन आप ले सकते हैं, विशेष कार्य करते दिखेंगे। जो लोग जॉब करते हैं, छठा भाव आपके मेहनत के कार्यों का भी है, सेवा संबंधी कार्यों का है। और शनिदेव छठे भाव पर यहाँ पर वक्री हैं, तो नौकरी में यदि परिवर्तन चाहते हैं तो आपको हो सकता है, आपको मिल सकता है। और इनकी जो दसवीं दृष्टि है वो आपके लिए अधिक प्रभावी रहेगा। कोई नया एग्रीमेंट हो सकता है और स्वयं कार्य कीजिएगा तो ज़्यादा सफलता मिलेगी। हालांकि शुभ परिणाम आपको इस महीने मिलेंगे। और जो देवगुरु बृहस्पति है भाग्य भाव पे चल रहे हैं, तो भाग्य का यहाँ पर आपको साथ तो मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा आपको मेहनत भी करना है। देवगुरु बृहस्पति मंगल के नक्षत्र में है तो करियर के मामलों में उन्नति होगी, तरक्की होगी, संपन्नता आती दिखेगी। और 18 सितंबर को शुक्र जब यहाँ पर राशि परिवर्तन करेंगे, अभी आपके लग्न में है, नीच अवस्था में है और यहीं से मूल त्रिकोण राशि में प्रवेश कर जाएंगे, तब 18 सितंबर को भाई यहाँ पर धन के स्वामी धन भाव में उपस्थित रहेंगे, तो आपके जीवन में धन से जुड़े हर मामले बेहतर होंगे, धन प्राप्ति के योग बनेंगे, कहीं ना कहीं से धन आता रहेगा। शुक्र जो सौंदर्य के भी कारक हैं, तो कुटुंब परिवार में इस समय सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, वातावरण बढ़िया रहेगा, आप खूब सजेंगे संवरेंगे, मांगलिक उत्सव में सम्मिलित होंगे। शुक्र धन भी देगा, सुख भी देगा और आपको अपडेट रखेगा।
तो शुक्र यहाँ पर धन देंगे, धन से जुड़ा कोई भी कार्य अटका हुआ था वो आपका पूरा हो जाएगा। लेकिन वो कौन सी तारीख है जिस दिन काम करें अगर आप कोई शुभ कार्य तो वो सफल होंगे? तो वो तारीखें हैं 26 सितंबर, 27 सितंबर और 28 सितंबर। ये अनुकूल दिन है, जो भी कार्य करेंगे उसमें सिद्धि मिलेगी। लेकिन कुछ ऐसे भी दिन हैं जिस दिन आपको संभल के रहना है, उस दिन कोई शुभ कार्य ना करें। लेकिन अगर ज़रूरी है, मजबूरी है, तब क्या करेंगे ये भी हम जानेंगे। लेकिन जान लेते हैं पहले वो कौन सी तारीखें हैं जिस दिन शुभ कार्य करने से, इंपॉर्टेंट कार्य करने से बचना चाहिए। वो तारीख है 12 सितंबर, 13 सितंबर, 20 सितंबर, 21 सितंबर, 29 सितंबर और 30 सितंबर। इन तारीखों को आवश्यक कार्य, जो इम्पोर्टेंट कार्य है वो ना करे तो उत्तम। अगर ज़रूरी हो, मजबूरी हो, तब माता पिता का आशीर्वाद लेकर या हनुमान चालीसा का पाठ करके कीजिएगा तो आपके लिए उत्तम रहेगा। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।